महाराष्ट्र में एनडीए के बीच सीट शेयरिंग फाइनल। शाह के घर दो घंटे बैठक चली। भाजपा 155, शिवसेना शिंदे अठहत्तर और एनसीपी अजीत गुट 55 सीटों पर लड़ेंगे। महाराष्ट्र में सीट शेयरिंग को लेकर शुक्रवार देर रात अमित शाह के घर एनडीए के घटक दलों की ढाई घंटे बैठक चली। इसमें मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे, डिप्टी सीएम देवेंद्र फडणवीस और डिप्टी सीएम अजीत पवार शामिल हुए। बैठक में राज्य की दो सौ अट्ठासी विधानसभा सीटों पर भाजपा, शिवसेना शिंदे और एनसीपी अजीत गुट में सहमति बन गई है। सूत्रों के मुताबिक भाजपा 155, शिवसेना शिंदे गुट अठहत्तर और एनसीपी अजीत पवार 55 गुट सीटों पर अपने प्रत्याशी उतारेगी। बैठक में छोटी पार्टियों को भी कुछ सीटें दिए जाने पर सहमति बनी है। आपको बताते चले, कुछ सीटों को लेकर पेच अमित शाह के निर्देश के बाद राज्य स्तर पर सुलझाया जाएगा। दिल्ली में अमित शाह से मुलाकात के बाद दोनों उप मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस और अजीत पवार महाराष्ट्र लौट आए हैं, जबकि मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे के अभी भी दिल्ली में होने की खबर है। सूत्रों के मुताबिक भाजपा को अपने कोटे से छोटी पार्टियों को सीट देनी है। किसी पार्टी के पास जिताऊ उम्मीदवार नहीं होने की स्थिति में पांच जगह प्लस माइनस किया जा सकता है। सीट शेयरिंग के फॉर्मूले पर सहमति के बाद संभावना है कि भाजपा आज 106 सीटों पर प्रत्याशियों के नामों की पहली लिस्ट जारी कर सकती है। इनमें लगभग वो सीटें होंगी जहां पार्टी के बड़े चेहरे चुनाव लड़ेंगे। इनमें देवेंद्र फडणवीस जैसे नाम शामिल हैं। महाराष्ट्र नवनिर्माण सेना एमएनएस राज ठाकरे के बेटे अमित ठाकरे को चुनावी मैदान में उतारने पर विचार कर रही है। अमित ठाकरे के लिए मुंबई के माहिम और भांडुप पश्चिम विधानसभा सीट का जायजा लिया जा रहा है। माहिम सीट से शिंदे सेना के सदा सरवणकर मौजूदा विधायक हैं। भांडुप पश्चिम विधानसभा सीट पर ठाकरे सेना के रमेश कोरगांवकर मौजूदा विधायक हैं। अगर एमएनएस माहिम विधानसभा सीट से अमित ठाकरे को उतारती है तो शिवसेना यूबीटी इस सीट से अपना उम्मीदवार नहीं उतारने पर विचार कर सकती है। 2019 विधानसभा चुनाव में जब आदित्य ठाकरे पहली बार चुनाव लड़ रहे थे, तब एमएनएस ने वर्ली सीट पर अपना उम्मीदवार नहीं उतारा था। 2024 लोकसभा चुनाव में एमएनएस के समर्थन की वजह से महायुति के उम्मीदवार राहुल शेवाले को माहिम विधानसभा सीट पर करीब चौदह हजार की लीड मिली थी। इसलिए भी एमएनएस को लग रहा है कि अमित ठाकरे के लिए माहिम विधानसभा सीट सुरक्षित हो सकती है। राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी शरद चंद्र पवार के प्रमुख शरद पवार ने गुरुवार को कहा है कि महाविकास अघाड़ी के तीनों सहयोगी दलों के बीच महाराष्ट्र में होने वाले विधानसभा चुनाव के लिए दो सौ अट्ठासी में से 200 सीट पर आम सहमति बन चुकी है। एमवीए में राकांपा, कांग्रेस और शिवसेना यूबीटी शामिल है।
पढ़ते रहिए fight against criminal daily newspaper.